हेलो नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Class 12th Hindi 100 मार्क के most important short question answer कराने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखेंगे। देखिए, इससे पहले हमने इसके पार्ट वन बनाए हैं जो कि आपके बिहार बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ वो भी वीडियो देखें। इसमें हम आपको पंद्रह शॉर्ट क्वेश्चन बताएंगे जो आपके बिहार बोर्ड एग्जाम में ज़रूर है कि वो पूछा जाएगा, इसी वजह से आप इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखेंगे। तो चलिए इसके फास्ट में से इसके सभी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो प्रथम क्वेश्चन है कि पुत्र के लिए उसकी माँ क्या-क्या करती है, तो क्या होगा इसका आंसर लिखेंगे। इसका आंसर बताने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी फास्ट में शेयर करेंगे। तो चलिए इसके क्वेश्चन को, इसके आंसर लिखेंगे कि माँ को बच्चे के लिए शीत से रक्षा करने की चिंता रहती है। माँ गोद से भी उसे नहीं उतारती। बच्चे की आवाज़ सुनकर वह दौड़कर आती है और पुत्र की रक्षा करती है। माँ थपकी देकर बच्चे को सुलाती है। माँ लोरिया गा गा कर पुत्र को सुलाती है। किसी भी तरह बच्चे को माँ रुग्ण नहीं देखना चाहती है। वह बीमार होने पर रात जागकर काट लेती है। माँ हर पत्थर को देव मानकर बच्चों के लिए दुआ सलामत मांगती है। वह नारियल, दूध और बतासे चढ़ाती है। अपना बच्चा छीनते ही वह असहाय और विवश हो उठती है। देखिए, किसी भी क्वेश्चन के आंसर लिखने से पहले आपको उस क्वेश्चन के विषय में अच्छे से समझना है। इसमें क्या दिया हुआ है कि पुत्र के लिए माँ क्या-क्या करती है, तो आप ये तो सभी के दैनिक जीवन से रिलेटेड है, सबके जीवन में ये, ये घटना घटित होता है कि पुत्र के लिए माँ क्या-क्या करती है। तो जितना चीज़ करते हैं ना आपके लिए, माँ बाप ने क्या-क्या किए, ये सारे घटना इसमें लिख डालना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राख से लिपा हुआ चौका के बारे में कवि का क्या कहना है। इसका आंसर लिखेंगे कि सूर्योदय के समय आसमान के वातावरण में नमी दिखाई दे रही है और वह राख से लिपा गीला चौका सा लग रहा है। इससे उसकी पवित्रता झलक रही है। कवि ने सूर्योदय से पहले आकाश को राख से लिपे चौके के समान इसलिए बताया है ताकि वह उसकी पवित्रता को अभिव्यक्त कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जन जन का चेहरा एक से कवि का क्या तात्पर्य है? यानी कि जन जन का चेहरा एक से कवि का क्या तात्पर्य है? इसका उत्तर लिखेंगे कि जन जन का चेहरा एक कविता अपने में एक विशिष्ट एवं व्यापक अर्थ समेटे हुए हैं। कवि पीड़ित संघर्षशील जनता की एकरूपता तथा समान चिंतनशीलता का वर्णन कर रहा है। कवि की संवेदना विश्व के तमाम देशों में संघर्षरत जनता के प्रति मुखरित हो गई है, जो अपने मानवोचित अधिकारों के लिए कार्यरत है। एशिया, यूरोप, अमेरिका अथवा कोई भी अन्य महादेश या प्रदेश में निवास करने वाले समस्त प्राणियों का शोषण तथा उत्पीड़न के प्रतिकार का स्वरूप एक जैसा है। उसमें एक अदृश्य एवं अप्रत्यक्ष एकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पद्मावत के रचनाकार कौन हैं? तो पद्मावत के रचनाकार मलिक मोहम्मद जायसी जी है। मलिक मोहम्मद जायसी जी ने क्या लिखे हैं? तो बा ये क्या लिखे हैं? कड़वक मलिक मोहम्मद जायसी जी लिखे हैं। देखिए, अगर आपने चैप्टर नेम राइटर नेम अभी तक याद नहीं किए हैं तो सबसे पहले आप चैप्टर नेम राइटर नेम याद कर ले, क्योंकि उससे रिलेटेड आपके बोर्ड एग्जाम में 10 से 15 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर अभी तक आपने वो देहाती ट्रिक नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए और चैप्टर नेम राइटर नेम याद करने का देहाती ट्रिक दिया गया है, आप उसको देखें और 15 नंबर को फिक्स करें। और देखिए, मलिक मोहम्मद जायसी जी को पीर के कवि भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बातचीत के संबंध में बेन जॉनसन और एडिसन के क्या विचार है? तो इसका आंसर लिखेंगे कि बेन जॉनसन का यह कहना था कि बोलने से ही मनुष्य के रूप का साक्षात्कार होता है, बोलने से ही रूप की सुंदरता और कुरूपता का पता चलता है। और एडिसन का मत है कि असल बातचीत सिर्फ दो व्यक्तियों में हो सकती है। जब दो आदमी होते हैं तभी अपना दिल एक दूसरे के सामने खोलते हैं, जब तीन हुए तो वह दो की बात कोसों दूर हो जाती है। कहते जब तीन आदमी हुए तो समझिए वो बात जो है ना कोसों दूर चले जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भगत सिंह की विद्यार्थी से क्या अपेक्षाएं हैं? तो भगत सिंह ने विद्यार्थी की राजनीतिक में सहभागिता को अनिवार्य बताया है। उस समय देश गुलाम था, आज़ादी के बिना देश के प्रगति नहीं हो रही थी। सर अब्दुल कादर और प्रोफेसर ईश्वरचंद्र नंदा ने इस बात पर जोर दिया कि विद्यार्थियों को राजनीतिक में हिस्सा नहीं लेना चाहिए।
लेकिन भगत सिंह लिखते हैं कि हमारी शिक्षा निकम्मी है, फिजूल है। यदि विद्यार्थी को युवा जगत अपने देश की बातें बातों में कोई हिस्सा नहीं लेता है। छात्रों को देश के संबंध में जानना चाहिए। भगत सिंह कहते हैं कि विद्यार्थियों का मुख्य काम पढ़ाई करना है, उन्हें अपना पूरा ध्यान इस ओर लगा देना चाहिए। भगत सिंह प्रश्न करते हैं कि क्या देश की परिस्थितियों का ज्ञान और उनके सुधार के उपाय सोचने की योग्यता पैदा करना उस शिक्षा में शामिल नहीं है। लेखक के अनुसार विद्यार्थियों को देश के बारे में भी सोचना चाहिए। यदि शिक्षा हमें देश के बारे में सोचना नहीं सिखलाती है तो वैसी शिक्षा को निकम्मी समझना चाहिए। केवल क्लर्क पैदा करने वाली शिक्षा निकम्मी है, ऐसी शिक्षा की कोई ज़रूरत नहीं है। यह भी गलत है कि हम केवल राजनीतिक की सैद्धांतिक शिक्षा ही ग्रहण करें, व्यवहारिक नहीं। हमारे प्रोफेसरों को भी देश, दुनिया और लेखकों की अच्छी जानकारी होनी चाहिए। यदि प्रोफेसर ही शिक्षित नहीं होंगे तो उनकी आधी अधूरी दी गई शिक्षा किस काम की होगी। पर भगत सिंह कहते हैं कि विद्यार्थी पढ़े जरूर, पढ़े लिखे जरूर, साथ ही राजनीति का ज्ञान भी हासिल करे। जरूरत हो तो राजनीति के मैदान में कूद पड़े, अपना जीवन देश के लिए लगा दे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थारुओं की कला का परिचय पठित पाठ के आधार पर दे। तो थारू भी चंपारण में बाहर से आकर बसी जाती है। थारू अपने को आदिवासी नहीं मानते थे। थारू शब्द को थार राजस्थान से निकला मानते हैं। थारुओं की कला मूलतः उनके दैनिक जीवन का अंग है। जिस पात्र में धान रखा जाता है वह सीक का बनाया जाता है। कई तरह के रंगों और डिजाइनों के साथ सींग की रंग बिरंगी टोकरियों के किनारे सीप की झालर लगाई जाती है। झोपड़ी में प्रकाश के लिए जो दीपक है उनकी आकृति भी कलापूर्ण है। शिकारी और किसान के काम के लिए जो पदार्थ मुंज से बनाए जाते हैं उनमें भी सौंदर्य और उपयोगिता का अनु अद्भुत मिश्रण दिखाई देता है।
नववधु का अनोखा अलंकरण मात्र आभूषण ही नहीं है। हर पत्नी दोपहर का खाना लेकर पति के पास खेत में जाती है। नववधु जब पहली बार इस कर्तव्य को निभाने जाती है, अपने मस्तक पर एक सुंदर पीढ़ा रखती है, जिसमें तीन लटें वेणियों की भांति लटकी रहती है। हर लट में धवल सीपों और एक बीज विशेष सफ़ेद दाने के पिरोए होते हैं। पीढ़े के ऊपर सिक की कलापूर्ण टोकरी में भोजन रखा होता है। टोकरी को दोनों हाथों से संभाले जब लाज भरी नई सुहागन वधू धीरे धीरे खेत की ओर अपने पग बढ़ाती है तो सीप की वेनियाँ रजत कंकनों की भांति झंकृत हो उठती है और सारा गांव जान लेता है कि वधू अपने प्रियतम को कलेऊ कराने जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिशनी और मुन्नी को किसकी प्रतीक्षा है? वे डाकियों की राह क्यों देखती है? तो बिशनी की पुत्री मुन्नी को मानक की चिट्ठी की प्रतीक्षा है। बिशनी मानक की माँ और मुन्नी उसकी सगी बहन है। मुन्नी और बिशनी और मुन्नी डाकियों की रोज राह देखती है, क्योंकि पहले उसके पुत्र मानक की चिट्ठी हर पंद्रहवें रोज आ जाया करती थी, परंतु इस बार दो महीने पूरे होने वाले थे और चिट्ठी नहीं आई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्त्री को अहेरिन, नागिन और जादूगरनी कहने के पीछे क्या मंशा होती है? क्या ऐसा कहना उचित है? तो इसका आंसर लिखेंगे, नारियों की आप उपेक्षा करते हुए अंग्रेज लेखक बर्नार्ड शॉ ने नारी को अहेरिन और नर को अहेर माना है, अर्थात नारी शिकार करना जानती है और उसका शिकार पुरुष। उसका मानना है कि अहेर यानी कि पुरुष का अहेरिन नारी से बचकर रहना चाहिए। कुछ कवि तो बहुत नीचे के स्तर पर आकर नारी को नागिन या जादूगरनी समझती है। नारियों के बारे में ऐसा कहना उचित नहीं है। जहाँ तक अंग्रेजी लेखक बर्नार्ड शॉ की बात है, वे पश्चिमी सभ्यता से प्रभावित थे। पश्चिमी सभ्यता ने नारी को उपभोग की वस्तु मान लिया है। नेक्स्ट कोई और लिखेंगे इसमें, कि जहाँ तक नारियों को नागिन या जादूगरनी मानने की बात है, सर्वथा अनुचित है। ये सब झूठ बातें हैं। पुरुष के इस भाव में उनकी दुर्बलता का भाव छिपा है। वे ऐसा कह अपनी श्रेष्ठता कायम करना चाहते हैं। वास्तव में विकार नारी में भी है और नर में भी। इतना ही नहीं, नाग और जादूगर के गुण भी नारी में कम, पुरुष में अधिक होते हैं। आखेट तो मुख्यतः पुरुष का ही स्वभाव है। देखिए, आपको जो है ना, इतना हमने इसका आंसर बताए हैं, लेकिन आपको क्या करना है, आपको याद कैसे करना है। सबसे पहले आपको क्वेश्चन समझिए और क्वेश्चन समझ करके इसमें से आपको कम से कम चार पांच पॉइंट को, मेन मेन पॉइंट को याद करना है और उससे रिलेटेड जितना भी बात आप जानते हैं सबको उसमें ऐड करना है, उसको जोड़ देना है, उसमें जोड़ जोड़ करके लिखना है। इसी वजह से आप क्या करें कि क्वेश्चन को उतारें और इसका आंसर खुद से लिखने का प्रयास करें। जितना आप लिखेंगे उतना रिजल्ट आपका बेहतर होगा। इसी वजह से आप जितना अभी से रिवाइज करेंगे, जितना अभी से अपने से लिखने का प्रयास करेंगे, उतना रिजल्ट आप बेहतर लाएंगे। तो इसी वजह से अधिक से अधिक, ज़्यादा से ज़्यादा लिखा करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दूसरे पद में तुलसी ने दीनता और दरिद्रता का प्रयोग क्यों किया है? तो इसका आंसर लिखेंगे, दीनता और दरिद्रता लगभग समानार्थी शब्द है। दीनता दीन होने का भाव है। दीनता में नम्रता होती है। दीनता गरीबी को कहते हैं। दीनता विपन्नता को कहते हैं। दीनता मनुष्य की दुर्व्यवस्था है। दीनता में मनुष्य की दुर्दशा होती है। दरिद्रता भी गरीबी, कंगाली, निर्धा निर्धनता और अभावग्रस्तता का दूसरा नाम है। दीनता दूर हो सकती है। दरिद्रता के कीचड़ में फंसा आदमी फंसता ही जाता है। अकाल में उस समय लोग फंस गए थे, इसलिए दीनता और दरिद्र दोनों शब्दों का प्रयोग तुलसीदास ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छत्रसाल की तलवार कैसी है? इसका आंसर लिखेंगे कि रीतिकालीन कवि भूषण ने छत्रसाल की तलवार का बड़ा प्रभावी वर्णन किया है। उस बुंदेला वीर की तेज धार वाली देदीप्यमान तलवार जब म्यान से बाहर आती थी तो वह प्रलय के सूर्य की तीक्ष्ण किरण की तरह प्रतीत होती थी। वह शत, वह शत्रु दल के हाथियों के झुंड को उस तरह विकीर्ण कर देती थी जिस तरह सूरज की किरणें घनीभूत अंधेरे को विघटित कर देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंधी हुई मुट्ठियों का क्या लक्ष्य है? तो इसका आंसर लिखेंगे कि जनता की सरकार के खिलाफ और शोषितों की शोषकों के खिलाफ अब मुट्ठी बंध चुकी है। ये जन मुट्ठी बांधकर निर्णय ले चुके हैं कि शोषकों को इस धरती से हम मार भगाएंगे। इनका लक्ष्य निर्धारित हो चुका है। सावधान सावधान पूंजीपतियों, सावधान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कवित्री का खिलौना क्या है? कवित्री का खिलौना क्या है? तो कवित्री का खिलौना उसका बछड़ा हुआ पुत्र है। क्या? बिछड़ा हुआ पुत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उषा कविता में आकाश के बदलते रंगों का वर्णन करें। तो इसका आंसर लिखेंगे, उषाकालीन आकाश की सुषमा देखते ही बनती है। प्रातः का नभ बहुत नीले शंख जैसा दिव्य और प्रांजल था। भोर का नभ राख से लिपा हुआ गीले चौके के समान पवित्र था। भोर का नभ वैसा था जैसे बहुत काली सील यानी कि स्लेटी जरा से लाल केसर से ढली हुई हो, लालिमा छा गई थी। स्लेट पर लाल खर या चौक कोई मल दे तो जैसा रंग उभरेगा वैसा ही नभ का रंग था, जैसे नीले जल में किसी आदमी की हिलती क्या है हो देह, वैसा नभ था। उषा का जादू जब टूटता है तो सूर्योदय हो जाता है। निष्कर्षतः उषा के साथ प्रांजल दिव्य और पारदर्शी बिंबों का निर्माण कवि शमशेर ने किया है। कविता बिंबों और विशेषणों के सार्थक बन गए हैं। तो माय डियर स्टूडेंट, हमने पंद्रह most important subjective question answer करवाए हैं। अगर आप इसको अच्छे से बना लेते हैं, याद कर लेते हैं, तो आपके बिहार बोर्ड एग्जाम में जितने भी शॉर्ट क्वेश्चन पूछेंगे ना, आप उसको आसानी से बना लेंगे। इसी वजह से आप इसको एक बार नहीं, दो बार, तीन बार करके देखें और अपने रिजल्ट को बेहतर बनाएं। बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में बताएंगे। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।